Welcome to Eklavya study point and I am Sachin. और आज की इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि अभी तक जिन स्टूडेंट्स ने कुछ भी नहीं पढ़ा और वो टेंशन में है, तो आपको मैं बता दूं टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है। आपके लिए ये वीडियो लाई गई है। सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपके कंप्लीट सिलेबस में से आपको एक ही video में करवा रहा हूं और बहुत जल्दी करवाऊंगा, ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं होगा। आपको एक एक चैप्टर अलग से नहीं पढ़ना पड़ेगा, एक यही सिंगल video देख लो, आपका पूरा काम बन जाएगा। तो आगे बढ़ते हैं। आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपकी कोई क्वेरी हो, अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो आप Instagram पे मुझे फॉलो कर सकते हैं। मेरा यूजर नेम आप सभी के सामने लिखा हुआ है, ठीक है, और ये मेरा बायो है जो कि आप देख सकते हैं, ठीक है। बिल्कुल यही आपको अकाउंट जो है वहां पे मैसेज करना है और कहीं भी आप मैसेज ना करें। और आगे आपको बता दूं कि अगर आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना चाहते हैं तो class 12 ESP new group search मारकर आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। और हमारी वेबसाइट पे आपको नोट्स मिल जाएंगे, W W W dot eklavya study point dot com हमारी वेबसाइट है। तो चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले हमारा जो फर्स्ट चैप्टर है वो है the last lesson, ठीक है। तो इसके अंदर ये लेसन हमें हाईलाइट करता है और बताता है कि अपनी जो मदर टंग होती है, जो मातृभाषा होती है, उसकी क्या वैल्यू होती है, ठीक है। और हमें हमारे देश के लोगों को बिल्कुल एकजुट रहना चाहिए। और हमारे ह्यूमंस के, हम इंसानों में क्या होता है कि हम प्रोक्रेस्टिनेशन बहुत करते हैं, यानी कि हम चीजों को टाल देते हैं, जो काम आज करना होता है वो हम कल के लिए छोड़ देते हैं। तो ये चैप्टर हमें बताता है कैसे हमें इंपॉर्टेंस पता चलती है। इस चैप्टर के अंदर क्या होता है कि एक टीचर है एम हेमेल, फ्रेंच पढ़ाता है, ठीक है, अपने स्टूडेंट्स को। तो होता क्या है कि दो फ्रेंच के, मतलब आप कह सकते हो फ्रांस के डिस्ट्रिक्ट हैं, अल्सेस एंड लॉरेन। सो वहां पे क्या हो रहा था कि फ्रैंको पर्शियन वॉर चल रही थी, ठीक है, फ्रैंको पर्शियन वॉर चल रही थी। और उसमें क्या होता है, फ्रांस जो होता है उसको डिफीट कर दिया पर्शिया ने। सो, अब मैं आपको ये लेसन का एक बहुत ही शॉर्ट तरीके से बहुत अच्छे से बता दूंगा। इसके जो मेन कैरेक्टर है उसमें सबसे पहले फ्रांस है, जो कि काफी अच्छे से ऑब्जर्व करता है, बहुत अच्छी, बहुत एक अच्छा एक स्टूडेंट है, सेंसिटिव है काफी। एम हेमेल जो है वो काफी सिंसियर और काफी अच्छे टीचर हैं, पैशनेट हैं, मतलब ये भाई फ्रेंच वगैरह पढ़ाते हैं तो ऑब्वियस सी बात है काफी अच्छे से पढ़ाते हैं, काफी पेट्रियोटिक हैं, काफी इमोशनल भी हैं। और अब होता क्या है, सबसे पहली चीज, फ्रांस जो था वो स्कूल जाने से मतलब बहुत ही ज्यादा आनातानी कर रहा था, क्योंकि वो ज्यादातर लेट हो जाता था। उसको डर था कि वो टीचर जो है उसके, वो उसको मतलब स्कोल्ड कर सकते हैं, उसकी डांट लगा सकते हैं उसको। और उसने जो पार्टिसिपल्स का टेस्ट होना था वो भी याद नहीं किया था। फिर क्या है कि फ्रांस की कुछ टेम्पटेशंस हैं, जैसे कि वो बाहर एक चमक च, मतलब चमचमाता हुआ गर्म दिन था, उसको एंजॉय कर रहा था, बर्ड्स की चिरपिंग को सुन रहा था, जो वो पक्षियों की आवाज आती है, और वो वहां पे प्रशियन सोल्जर्स को देखना चाह रहा था। फिर उसके बाद है Franz passes through the town hall. अब वो थोड़ा आगे जाता है तो वहां पे टाउन हॉल नाम की एक जगह आती है, वहां पे सारी क्राउड बुलेटिन बोर्ड के आगे खड़ी हुई थी। बुलेटिन बोर्ड पे क्या है, सारी बैड न्यूज आती थी, जैसे जो भी बैटल्स वो हारते थे फ्रांस वाले, जो भी ड्राफ्ट होते थे, जो ऑर्डर आते थे कमांडिंग ऑफिसर्स के, वो सारे वहीं पे लगाए जाते थे। सो न्यूज ये आती है कि भाई बर्लिन से कि अब जर्मन के जितने भी मतलब क्या है कि भाई जर्मनी के जो मतलब लैंग्वेज है, जो जर्मन की लैंग्वेज है वो क्या है, जर्मन है। अब एल्सेस और लॉरेन में सिर्फ जर्मन चलेगी, फ्रेंच लैंग्वेज नहीं चलेगी। अब जब वो फ्रांस वहां पे पहुंचता है तो उसको कुछ चीजें अनयूजुअल सी लगती हैं, ठीक है। ये काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो मैं आपको करवा रहा हूँ, पूरा चैप्टर नहीं करवा रहा, बस इंपॉर्टेंट करवा रहा हूँ। पेपर से दो तीन दिन पहले यही हो सकता है। तो देखो होता क्या है कि जब नॉर्मल डेज होते थे तो आवाजें आती रहती हैं स्कूल में, जो डेस्क वगैरह की आवाज आती है, लेसन चलते रहते हैं उसकी आवाज आती है, टीचर्स के जो रूलर होते हैं उसकी आवाज आती है। पर जब फ्रांस वहां पे पहुंचता है तो इतना ज्यादा क्वाइटनेस थी जैसे कि संडे की मॉर्निंग हो। फ्रांस जब आता है, एम हेमेल काफी ज्यादा काइंडली बात करते हैं उनसे। एम हेमेल ने एक ऐसी ड्रेस पहन रखी थी जो बहुत ब्यूटीफुल थी, ग्रीन कोट था और वो फ्रिल्ड शर्ट थी उसकी जो बहुत स्पेशल ओकेजन्स पे वो पहनते थे। ब्लैक सिल्क कैप पहनी हुई थी, वो भी एम्ब्रॉयडर्ड वाली थी, कढ़ाई वाली। और जितने भी जो एल्डर्स थे वो पीछे बैक बेंचेस पे बैठे हुए थे, ठीक है, एम हेमेल का थैंक्स करने के लिए। सो ये आपका पूरा द लास्ट लेसन का एक बहुत ही अच्छा निचोड़ है जो मैं तो मैंने आपको बहुत ही अच्छा निचोड़ समझा दिया लास्ट लेसन का। अब हमारा दूसरा चैप्टर है the lost spring. Lost spring को लिखा है अनीस जंग ने। सो अनीस जंग एक बहुत ही फेमस स्टोरी राइटर हैं, ठीक है, जो कि सीमापुरी के जो रैग पिकर्स हैं और बैंगल मेकर्स हैं फिरोजाबाद के, उनसे वो मिलने जाती हैं। और काफी ज्यादा सेंसिटिव ये पूरा चैप्टर है। बताया गया है चाइल्डहुड कितना ब्यूटीफुल टाइम होता है ह्यूमंस की लाइफ के अंदर, हमें बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज मिलती हैं। तो सबसे पहले साहिब आलम के बारे में बताया गया है। साहिब आलम के न-, जो नाम है इसका मतलब होता है लॉर्ड ऑफ द यूनिवर्स, यानी कि यूनिवर्स का लॉर्ड। बट वो काम जो करता है वो तो रैग पिकिंग करता है और सीमापुरी के अंदर रहता है बेयर फुट और वो चलता है, यानी कि नंगे पांव रहता है। अब वहां की लिविंग कंडीशंस कैसी हैं, तो एक तो ये दिल्ली के आउटस्कर्ट्स पर पड़ता है, दिल्ली के बाहरी इलाके पे पड़ता है, बहुत माइल्स अवे है, ठीक है। लगभग दस हजार रैग पिकर्स वहां पे रहते हैं। वो अपना जीवन का गुजारा कैसे करते हैं, रैग पिकिंग करके, ठीक है, कूड़ा वगैरह बीनते हैं, उसी से उनका जीवन चलता है। और उनके लिए फूड और सर्वाइवल ज्यादा जरूरी है। आइडेंटिटी उनके पास है नहीं, क्योंकि वो जो है बाहर से आए हुए हैं। नाइनटीन सेवेंटी वन में जो हमारा, अ, इंडिया पाकिस्तान का वॉर हुआ था, तो बांग्लादेशीज हैं ये जो सारे रह रहे हैं। सो मुकेश के बारे में अब यहाँ पर ये बताया गया है कि मुकेश क्या है, बैंगल मेकर है फिरोजाबाद का, हाई टेम्परेचर में काम करता है, हजार्डस कंडीशंस होती हैं जहां पे वो काम करता है। बट मुकेश क्या है कि ड्रीम करता है, सपना देखता है एक मोटर मैकेनिक बनने का, और वो चाहता है कि ये जो मेरे पूर्वज काम करते आ रहे हैं मैं इसको छोड़कर कुछ अलग करूं। और साहिब आलम के बारे में एक चीज और बता दूं, ये आगे चलकर क्या करता है कि एक चाय के स्टॉल पे काम करने लगता है, तो वहां पे इसको पैसे तो मिलते हैं पर ये आप अपना एक खुद का मालिक नहीं रहता, अभी एक नौकर की तरह काम करता है।
देखो भाई, ग्लास बैंगल फैक्ट्री में काम करने से क्या खतरे हो सकते हैं, इसके हजार्ड्स क्या हैं। सबसे पहला है हाई टेम्परेचर, टेम्परेचर बहुत हाई रहता है, लंबे लंबे वर्किंग आवर्स होते हैं, गरम गरम अंदर फर्नेसिस होते हैं, और बॉय और गर्ल दोनों ही होते हैं, अपने पेरेंट्स के साथ डिम लाइट में काम करते हैं, ठीक है। ऑयल लैंप्स होते हैं अंदर, आईज जो होती हैं उनको आदत हो चुकी है अंधेरे में रहने की, क्योंकि बहुत अंधेरे कमरे होते हैं, ठीक है। और अगर मैं आपको उसके बाद बताऊं, डस्ट बहुत आती है, जब बैंगल्स को पॉलिश किया जाता है तो वो डस्ट जो होती है शीशे वाली, वो उनकी आंखों में जाती है, स्किन खराब हो रही है, हेल्थ जो है वो बहुत ज़्यादा खराब हो चुकी है। इन लोगों को एक्सप्लॉइट करते हैं, इनका शोषण करते हैं वहाँ के जो मनी लेंडर हैं, जो साहूकार लोग हैं, जो पुलिस हैं, जो ब्यूरोक्रेट अधिकारी हैं, नेता हैं, ये सारे उनका शोषण कर रहे हैं गरीब लोगों का। और बहुत डर है, पुलिस इनके साथ बहुत इल ट्रीटमेंट करती है, बहुत ही इंटेंस पॉवर्टी है, स्टिंकी लेन्स में रहते हैं, पतली पतली गलियों में, ओवर क्राउडेड जगहों पर ये रहते हैं, ठीक है। अब मैं आपको एक यहाँ पे इसका विजुअल दिखाता हूँ। देखो ये साहिब आलम है, ठीक है, सीमापुरी में रहता है, रैग पिकिंग करता है और स्कूल में वो जाता नहीं है। ये चाहता है कि इसके पास भी एक ऐसा जूता हो जो इस लड़के के पास है, ठीक है। फिर वो जूता इसको बाद में देखो आप इस तरीके से यहाँ पे दिखाया गया है कि जब ये काम करने लगता है ये टी स्टॉल पे, तो इसका बचपना मर चुका है, चाइल्डहुड बर्डनड, ठीक है। सो वो जो हाथ में इसके कनिस्तर है चाय का, उसका बहुत ज़्यादा वजन अब इसको भारी लग रहा है। और यहीं दूसरे तरफ अगर आप स्टोरी देखोगे तो ये मुकेश की है, ये कार ड्राइव करना चाहता है, फिरोजाबाद की बैंगल इंडस्ट्री में काम करता है, ठीक है। इलीगल मतलब कहते हैं पुलिस वाले इनको और बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉइट करते हैं, पर ये एट द एंड एक मोटर मैकेनिक बनना चाहता था। तो आई होप आपको ये वाला भी समझ में आ गया होगा। सो, अब हमारा नेक्स्ट जो चैप्टर है वो है deep water, deep water by William Douglas. तो ये चीज, ये चैप्टर हमें बताता है कि कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है। आपके अंदर अगर डेडिकेशन है, आप अगर टारगेट सेट करते हो, डिटरमाइंड हो, आप कंसिस्टेंट रहते हो, एफर्ट्स करते हो, तो आप कोई भी चैलेंज, कोई भी टफ सिचुएशन हो, आप उससे फाइट कर सकते हो। चैलेंजेस आते हैं लाइफ में, पर आप हमेशा उनसे आगे निकल सकते हो, चैलेंजेस से लड़ सकते हो। अब मैं आपको लेसन समझाता हूँ। विलियम डगलस जो था उसका पहला एनकाउंटर कब हुआ? जब उसको पानी का डर लगने लगा था। तो ये है when he went to California beach, जब वो कैलिफोर्निया के बीच पे गया था अपने पापा के साथ में, वो वहां पे थोड़ा सा गिर गया था और वो बहता हुआ चला जा रहा था, वेव्स जो थी पानी की वो बहुत तेज थी और वो सफोकेटेड सा फील कर रहा था। तो ये इसका पहला एनकाउंटर था पानी के डर के साथ। फिर आता है misadventure at Y M C A pool. तो अब वाई एम सी ए पूल में क्या होता है कि भाई वो डिसाइड करता है कि वो स्विमिंग सीखेगा। याकिमा रिवर काफी सेफ था, ठीक है, वो थ्री फीट, मतलब आप यहाँ पे कह सकते हो कि Three feet at shallow end and nine feet at deep, ठीक है, इतना ये गहरा था। इसको वाटर विंग्स भी मिल चुके थे, ठीक है। अब ये काफी ज्यादा कंफर्टेबल फील करता था, पर एक दिन क्या होता है, इसी पूल में इसके साथ एक मिस एडवेंचर होता है। एक हट्टा कट्टा लड़का आता है, वो उसको धक्का दे देता है पूल के अंदर, वो भी डीप वाली साइड पे, बहुत गहरा था जहां से पूल, तो वहां से ये और अंदर चला जाता है। फिर इसके प्लान्स क्या थे जिस टाइम पे ये अंदर डूब रहा होता है, सो वो एकदम बॉटम को हिट कर जाता है, वो चाहता है अंदर से जंप लगाए पर वो फेल हो जाता है। चिल्लाना चाहता है, ठीक है, लेकिन वो कुछ नहीं कर पाता, बेहोश हो रहा होता है, डिजीनेस आ जाती है, उसके लंग्स में भी दर्द होने लगता है, पानी भरने लगता है, उसका सर पूरी तरीके से आप कह सकते हो कि भाई पानी के अंदर डूब चुका था, सर दुख रहा था, सारे एफर्ट्स उसने अपने कर दिए थे। फिर है कि भाई wobbly in the knees and sick started avoiding water bodies. तो जब से ये सीन हुआ इसके साथ मिस एडवेंचर, तो उसने भाई एक तो बीमार पड़ गया वो, और उसने अवॉइड करा कहीं भी जाना, ठीक है, जहां पर पानी हो। अब मिस एडवेंचर होने के बाद में क्या होता है भाई, इसकी कैनोइंग, राफ्टिंग वगैरह, बोटिंग, फिशिंग ट्रिप्स, ये सब तो बंद हो गई, इसको पानी से इतना डर न, मतलब लगने लग गया। अब ये डर से इसने ओवरकम कैसे किया, ये वाली चीज समझने की है। सो, एक उसने इंस्ट्रक्टर जो है इंस्ट्रक्टर रख लिया जो कि उसको सिखाता था, कोच था उसका, प्रैक्टिस करता था भाई विलियम डगलस पांच दिन एक हफ्ते के अंदर। उसकी बेल्ट पे रोप लगाई जाती थी, फिर वो अंदर जाता था, और rope went through pulley ran on overhead cable, ये पूरा उसने इक्विपमेंट वगैरह लगा के और फिर वो अंदर जाता था। और went back and forth across pool, ठीक है, पूरा भाई वो अंदर से पूल वूल में तैरना सीख गया, इनहेल कैसे करना है, एक्सहेल कैसे करना है, और इंस्ट्रक्टर ने भाई उसको तो एक स्विमर बना दिया, पर डगलस फिर भी सेटिस्फाई नहीं हो रहा था। फिर वो एक अपना खुद से तैरने जाता है लेक वेंटवर्थ पे, फिर वो वहां पे जाके तैरता है। तो ये पूरा इसका शॉर्ट में जो निचोड़ था वो मैंने आपको बताया। अब आगे बढ़ते हैं। अब जो हमारा नेक्स्ट चैप्टर है वो है the rat trap. Rat trap जो है ये सेल्मा लेगरलॉफ जी ने लिखा है, और इसमें सेल्मा ये बात कर रहे हैं कि भाई कैसे इंसानियत होना बहुत जरूरी है, लव, कंपैशन एंड बिलीफ के बारे में बताया जाता है कि भाई कैसे हम बुरे लोगों को भी अच्छा बना सकते हैं जस्ट अपने प्यार से, ठीक है, आप बुरे को भी अच्छा बना सकते हो अपने प्यार से। और ये कुछ इस तरीके से बताया जाता है कि ये दुनिया ही एक रेड ट्रैप है, हम इस चूहेदानी में फंस चुके हैं, पैसे, अच्छी अच्छी चीजें, गिफ्ट, ये हमें चीजें फंसाती जा रही हैं इस रेड ट्रैप के अंदर। ये रेड ट्रैप स्टोरी के अंदर बताया जाता है, ठीक है। अब मैं आपको ये लेसन समझाता हूँ। रेड ट्रैप सेवल जो सेलर था, जो रेड ट्रैप बेचा करता था, वो बहुत ज्यादा गरीब था बेचारा, ठीक है, और उसके कपड़े भी बहुत ज्यादा मतलब ऐसे थे कबाड़ी जैसे, और वो ये मानता था कि ये दुनिया एक रेड ट्रैप है, और रेड ट्रैप में हम कैसे फंसते हैं, जब हमें कोई खाने की लालच देता है, पैसे की लालच देता है, शेल्टर की लालच देता है। और मैं आपको बताऊं कि भाई वो जब वहां पे जाता है ओल्ड क्रॉफ्टर के घर पे, तो उसके तीस क्रोनर, ये जो पैसे होते हैं ये चुरा लेता है जो रेड ट्रैप सेलर था। और उसके बाद क्या होता है, अगर मैं आपको बताऊं, रेड ट्रैप सेलर जो था इसकी आंखें भाई बहुत अजीब सी हो चुकी थी, इसकी आंखों में एक भूख लग रही थी, दाढ़ी बढ़ी हुई थी, ठीक है। और आप कह सकते हो कि ये कभी-कभी क्या करता था, चोरी भी करता था, ठीक है, कभी उसको अपने रेड ट्रैप्स को बेच लिया करता था, रेड ट्रैप यानी कि चूहेदानी, और भीख भी मांग लिया करता था। और जो भी सिचुएशन और मतलब जो अपॉर्चुनिटीज होती थी उसका ये एडवांटेज ले लेता था, उसका फायदा उठा लेता था। अब क्रॉफ्टर क्या था कि भाई ये एक बूढ़ा आदमी था, इसकी वाइफ नहीं थी, इसके बच्चे नहीं थे, काफी सिंपल था, हॉस्पिटेबल था, भाई इसको अच्छा लगता था लोगों की सेवा करना। इसका लिटिल छोटा सा एक कॉटेज था रोड की साइड में, यहाँ पे जब वो रेड ट्रैप सेलर आता है तो ये उसको पॉरेज दलिया खिलाता है, तंबाकू देता है, रोल देता है, कार्ड खेलते हैं ये, और ये काफी खुश था क्रॉफ्टर कि चलो कोई तो है जो इसके साथ बात करने आया है। फिर यहाँ पे एडला विलमेंसन के बारे में बता रखा है। एडला काफी काइंड लड़की है, काफी कंपैशनेट है, शाई है, काफी हम्बल है और बहुत ही अच्छी है। ये क्या है, एक अच्छे से ऑब्जर्व करती है लोगों को, इंटेलिजेंस इसकी काफी अच्छी है। इसको लग रहा था कि भाई ये इसने कुछ चुराया हुआ है, जो जो पेडलर है, रेड ट्रैप सेलर है, और एक काफी सटल वे में she brings out the hidden but inherent goodness of the peddler by liberating him from philosophical trap of his own ranking. वो उस पेडलर को भाई एक अच्छा इंसान बना देती है और उसको एक गिफ्ट भी देता है वो पेडलर, और उसके अंदर एक लेटर होता है और थर्टी क्रोनर होते हैं जो उसने चुराए थे क्रोफ्टर के, ठीक है। तो वो कहता है ये उसको वापस मिल जाने चाहिए, तो वो इतना सुधर जाता है। आयरन मास्टर, आयरन मास्टर का टेम्परामेंट बहुत जल्दी वो अपना लूज कर जाता है। एक आर्मी ऑफिसर था पहले, वो सक्सेसफुल बिजनेसमैन है, ठीक है, और सप्लाई कर रहा है गुड क्वालिटी आयरन प्रोडक्ट्स को। और एडला को भी डांटता है कि भाई क्यों इस चोर को हमने यहाँ पे स्टे करवा रखा है, ठीक है, जबकि वो रियल आइडेंटिटी तो उसकी रिवील हो चुकी है, ये वो नहीं है आयरन मास्टर का फ्रेंड, ये तो कोई पेडलर है। और होता क्या है कि भाई आयरन मास्टर ये समझ लेता है कि वो मेरा दोस्त है, कोई पेडलर को समझ लेता है, और वो इनवाइट भी कर देता है उसे क्रिसमस पर, पर बाद में पता चलता है कि ये उसका दोस्त नहीं था और उसकी ये गलतफहमी थी। तो यही इसके अंदर बताया गया है। अब इसके बाद जो अगला लेसन है वो है इंडिगो। तो इसमें बताया गया है महात्मा गांधी जी की लाइफ के बारे में। होता क्या है कि एक किसान था, ठीक है, राजकुमार शुक्ला, वो गांधी जी से मिलता है। एक एनुअल मीटिंग चल रही थी कांग्रेस की लखनऊ में 1916 में। शुक्ला बताते हैं कैसे गरीब किसान जो है उनके हालात खराब हैं, ब्रिटिश लैंडलॉर्ड्स बहुत ही बुरे बुरे काम कर रहे हैं। देखो चंपारण से वो आया था, शेयर क्रोपर था, यानी कि एक किसान था।
शुक्ला काफ़ी परसिस्टेंस था, यानी कि वो डिटरमाइंड था काफ़ी, गांधी जी उससे इम्प्रेस हो जाते हैं। और बहुत ही मैं आपको बताऊं, large Indian estates were owned by the Britishers who force, देखो जो वहाँ पे बड़ी बड़ी जमीन थी वो ब्रिटिशर्स ने खरीद रखी थी, और वो वहाँ पे इंडियन टीनेंट्स जो वहाँ पे किराए पे काम कर रहे थे जो किसान, वो उसको जबरदस्ती कह रहे थे अंग्रेज की इसके पंद्रह परसेंट लैंड पर इंडिगो उगाओ। और होता क्या है, जर्मनी ने एक डेवलप किया था सिंथेटिक इंडिगो, ठीक है, and British landlords demand compensation from peasant for freeing them from 15% compensation. They tor बहुत भाई ये कंपनसेशन भी इनसे ले रहे हैं और उनको टॉर्चर भी कर रहे हैं, ठीक है। और वो जो पीजेंट्स हैं वो क्या है कि भाई मतलब बहुत ज़्यादा परेशानी में आ चुके थे जो चंपारण के थे। फिर क्या होता है यहाँ पे, ठीक है, कि यहाँ पे अगर मैं आपको बताऊं तो महादेव देसाई, नरहरि पारिख और दो वॉलंटियर और थे, एंड देवदास जो कि उनके छोटे बेटे थे वो भी आते हैं, ठीक है। और एक मिलकर गांधी जी और ये सारे उनके साथ ही प्राइमरी स्कूल खोलते हैं छह गांव के अंदर। गांधी जी ने एक डॉक्टर भी रखा और वो छः महीने के लिए वहाँ पे अपनी सर्विस देता है। और तीन मेडिसिन्स भी अवेलेबल करवाई गांव में, एक तो कैस्टर ऑयल था, ठीक है, क्विनीन, ठीक है, और एक सल्फर ऑइंटमेंट था। और गांधी जी की जो वाइफ थी कस्तूरबा, वो वहाँ की हाइजीन पे और वुमेन की हाइजीन पे खासकर ध्यान दे रही थी, गांव वगैरह में क्लीनलीनेस, पर्सनल सैनिटेशन, ये सब सिखाया जा रहा था। तो ये मेन प्रॉब्लम थी, गांधी जी ने बहुत हेल्प करी थी। और यही ये चैप्टर एक शॉर्ट में अगर मैं आपको बताऊं, अगर लॉन्ग में आता है तो आप ये सब बता सकते हो। अब उसके बाद अब यहाँ पे हमारा अगला जो चैप्टर है वो है पोएट्स एंड पैनकेक्स। तो जेमिनी स्टूडियो है मद्रास का, चेन्नई के अंदर है, जिसके फाउंडर थे एस एस वसंत। और ये यहाँ पर क्या बताते हैं कि यहाँ पे मतलब इनका जो एक सबसे पहले जो इसमें बताया जा रहा है, वहाँ पे जो टैलेंटेड लोग थे काफ़ी, जो पूरा एक ये डिपार्टमेंट था जेमिनी स्टूडियोज स्टूडियोज का। सो वहाँ पे बताया जाता है कि कैसे कैसे ये एक सबसे पहले मेकअप डिपार्टमेंट है, ठीक है। और इसमें क्या बताया जाता है कि brand name of makeup material, ठीक है, क्या है, पैनकेक, और bought by Gemini Studios in truck loads. तो होता क्या है कि भाई जेमिनी स्टूडियोज ने ही इसको खरीदा हुआ था। और अगर मैं आपको बताऊं, use to turn decent artist into monsters, most of the shooting done indoors. ज़्यादातर जो शूटिंग होती थी इनकी वो यहीं अंदर होती थी। और upstairs of a building believe to have been Robert Clive stables. और ये जो इसके ऊपर बिल्डिंग है ये माना जाता है कि यहाँ पर रॉबर्ट क्लाइव का वो स्टेबल रहा होगा। And set and studio lights required so that pores. देखो अब यहाँ पे स्टूडियो की लाइट बहुत ज़रूरी थी अंदर, क्योंकि जो एक्टर्स होते हैं उनके जो पोर्स होते हैं, जो उनकी स्किन है वो अच्छी लगे इसके लिए। फिर है मेकअप रूम। मेकअप रूम के बारे में ना क्या है कि काफ़ी मिजरेबल एक्सपीरियंस होता है अंदर जब वहाँ पे जाते हैं, वो देखने में ऐसा लग रहा है जैसे कि हेयर कटिंग का सलून हो, शीशे ही शीशे हैं चारों तरफ, लाइट ही लाइट है, ठीक है। फिर है ऑफिस बॉय। ऑफिस बॉय कोई लड़का नहीं है, ये 40 साल का एक ओल्ड मैन है, काफी फ्रस्ट्रेटेड था और सुब्बू को ये ब्लेम कर लेता है, ठीक है, बहुत ज्यादा ब्लेम डालता है, जो भी चीजें होती थी इससे वो सब सारा ब्लेम सुब्बू पे डालता था। इसने स्टूडियो को ज्वाइन किया था क्योंकि ये चाहता था एक स्टार बनना, एक डायरेक्टर और स्क्रिप्ट और लिरिक्स राइटर बनना। फिर आता है स्टोरी डिपार्टमेंट। स्टोरी डिपार्टमेंट में सबसे मेन है यहाँ पे कोठा मंगलम सुब्बू। सुब्बू इनका शॉर्ट नेम है। सुब्बू काफी लॉयल था, टैलेंटेड था, अपने बॉस के बहुत क्लोज था, ठीक है, और काफी अच्छा पोएट था और बहुत अच्छे ऑर्डर की पोएम्स लिखता था, हाई क्वालिटी की, और लोगों के लिए, ज्यादा से ज्यादा लोगों के लिए लिखता था। बहुत अच्छा ये एक्टर भी था, ठीक है, और लेकिन ये कभी ये नहीं चाहता था कि मुझे लीड रोल मिले, और बहुत अपना बॉस के क्लोज था। समझ लो जेमिनी स्टूडियो में दूसरा नंबर इसी का ही आता था। काफी इसकी अच्छी एबिलिटी थी, चाहे फेलियर भी क्यों ना हो जाए, असफलता में भी ये खुश रहता था। फिर उसके बाद आता है लीगल एडवाइजर। ये बहुत अकेला सा लगता था और इस मतलब काफी शांत दिमाग से है, हमेशा एक पैंट शर्ट पहनता था, टाई पहनता था, कभी कोट भी पहन लिया करता था, और बाकी लोग खादी धोती और शर्ट पहनते थे। और एक काफी न्यूट्रल मैन था, गांधी जी को मानता था, खादी कपड़े वगैरह पे ज्यादा विश्वास रखता था। फिर है अशोक मित्रन, जो कि ऑथर हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, अशोक मित्रन ये ज्यादातर न्यूज़पेपर को टीयर करते हुए दिखते थे, ठीक है। Anybody would walk into his cubicle to give him some work, कोई भी आ जाता था इनको काम देने के लिए। और wished for crowd shooting to be saved from epics of office boy. So ये कुछ बातें हैं ऑथर अशोक मित्रन के बारे में। अब हम आगे चल, अब जो हमारा अगला चैप्टर है वो है द इंटरव्यू। इंटरव्यू में क्या बताया गया था, मतलब इसमें क्या बताया जाता है, इंटरव्यू के अलग-अलग एस्पेक्ट्स बताए गए हैं। पार्ट वन और पार्ट टू दो पार्ट हैं इसके। पार्ट वन जो है वो हमें ये बताता है इंटरव्यू के बारे में, इसके फंक्शन, इसके मेथड, इसके मेरिट। और पार्ट टू जो है ये एक एक्सट्रैक्ट है, इंटरव्यू लिया गया था अम्बर्टो इको का, जो कि एक ऑथर है popular novel name of the rose के, और, और इंटरव्यू लेने वाले का नाम था मुकुंद पद्मनाभन, जो कि द हिंदू से थे। तो पार्ट वन में क्या है कि भाई इंटरव्यू एक ही बहुत ही कॉमन है जर्नलिज्म वगैरह के अंदर, इसमें अपने ओपिनियंस वगैरह लिखे जाते हैं, ठीक है। तो भाई कई लोग इसको एक आर्ट मानते हैं, कोई कहता है कि ये बहुत ही अच्छी फॉर्म है सच उगलवाने की, एक सोर्स ऑफ ट्रूथ है, ठीक है। कई यहाँ पर ये कहते हैं some despise the interview as an unwarranted intrusion into lives which diminishes their personality. कोई कहता है कि ये प्राइवेसी में किसी की हनन है, कोई अपनी प्राइवेट चीजें नहीं बताना चाहता, उससे फिर भी पूछ रहे हैं। So S Naipaul feels that some people are wounded by interviews and lose a part of themselves. कोई कहता है कि भाई अच्छा नहीं होता इंटरव्यू बहुत लोगों के लिए। Lewis Carroll never consented to be interviewed for he believed it to be a just horror of the interviewer. ठीक है, ये मतलब ऐसा मानते हैं। और Rudyard Kipling considered it immoral, a crime and assault that merits punishment. और भाई रुद्यार्ड किपलिंग ने तो यहाँ तक कह दिया कि ये क्राइम है और इसके लिए पनिशमेंट होनी चाहिए। G Wells referred interviewing to be an ordeal. G Wells जो है वो इसको एक ऑर्डियल बताते हैं। सॉल बेलो बताते हैं कि it like thumb prints on his wind pipe, ठीक, विंड पाइप। कुछ कहते हैं कि भाई ये ऐसा है कि हमारे विंड पाइप के ऊपर थंब प्रिंट है। तो बहुत अलग अलग लोगों की अलग अलग बातें हैं। सो बहुत सारे ड्रॉबैक्स हैं इंटरव्यू के, ठीक है, लेकिन फिर भी ये कम्युनिकेशन के लिए बहुत अच्छा होता है, ठीक है। इससे हमें पता चलता है कि क्या सामने वाले के बारे में उसकी पर्सनैलिटी है। फिर पार्ट टू है, ये एक एक्सट्रैक्ट है, एक इंटरव्यू हुआ था अम्बर्टो इको का, जो कि मुकुंद पद्मनाभन ने जो है ये इंटरव्यू लिया था। और इस इंटरव्यू में इको बताते हैं अपने आइडिया को, ठीक है, अपने आइडियाज़ को बताते हैं। आ, इन आ, ये कहते हैं कि his idea of empty spaces in our life just as they exist in an atom, so which he calls interstices. So he says that he makes use of these empty spaces to work. और इको ये भी बताते हैं कि essays were scholarly and narrative, so he likes to be identified more as a university professor who writes novel. वो चाहते थे लोग उनको जाने कि वो एक यूनिवर्सिटी को प्रोफेसर हैं, नॉवेल्स वगैरह लिखते हैं। और इको की एक नॉवल है the name of the rose, जो कि एक बहुत ही सीरियस नॉवल है, ठीक है, जो कि है मेटाफिजिक्स, थियोलॉजी और मिडिवल हिस्ट्री वगैरह के बारे में रिलेटेड है। इंजॉयड अ मास ऑडियंस, बहुत लोगों ने इसको खरीदा, ठीक है, बहुत कॉपियां इसकी सेल हुई। सो ये सारी चीज़ें इसमें बताई गई हैं। अब जो हमारा अगला चैप्टर है वो है गोइंग प्लेसेस। तो गोइंग प्लेसेस में क्या होता है कि हम कुछ लोगों की ना हीरो वर्शिप करने लगते हैं कि जो हमें फेवरेट प्लेयर लगते हैं या बहुत ही कोई हमें बहुत अच्छा लगता है, कोई सेलिब्रिटी, हम उसको भगवान समझने लग जाते हैं, ठीक है, और हम अपने सपनों में खो जाते हैं। तो इसमें होता क्या है, सोफी के काफ़ी ड्रीम होते थे जो काफ़ी अनरियलिस्टिक होते थे, ठीक है। वो एक बुटीक भी स्टार्ट करना चाहती थी, वो पैसा कमाना चाहती थी, एक मैनेजर बनना चाहती थी, एक एक्ट्रेस बनना चाहती थी और एक फैशन डिज़ाइनर बनना चाहती थी। वो एक मिडिल क्लास फैमिली से आती है, एक वीक सोशियो इकोनॉमिक बैकग्राउंड था उसका। उसकी एक फ्रेंड है जेंसी, जो काफ़ी सिंपल है और वो ये चाहती है कि सोफी भी हैप्पी रहे। जेंसी काफ़ी रियलिस्टिक है, सपने वपने नहीं देखती, अपनी जो इन्फॉर्मेशन है वो कि अपने साथ नहीं रख सकती, वो सीक्रेट्स है इधर से उधर बता देती है, ये उसकी कमी है थोड़ी सी। कैरेक्टर कौन कौन है, सोफी के डैड हैं इसमें, काफ़ी स्ट्रॉन्ग हैं, स्वेटी और हार्ड वर्किंग है, ठीक है, मेहनती हैं, वॉच करते हैं फुटबॉल मैचेस को और बिलीव नहीं करते सोफी के जो भी इमेजिनरी स्टोरीज होती हैं उस पर। सोफी का भाई है जिसका नाम जियोफ है और ये एक बहुत ही अच्छा मैकेनिक है, कम बात करता है, सोफी ट्रस्ट करती है उस पर और वो अपने सीक्रेट बताती है उसे।
सोफी अपनी ही फैंटेसीज में रहती है, ठीक है। सोफी जो है वो हीरो वर्शिप करती है और इसका जो हीरो है वो डैनी कैसी है, जो कि एक आयरिश फुटबॉल प्लेयर है और वो ड्रीम करती है उससे मिलने का, बहुत ही ज़्यादा ऑब्सेस्ड हो जाती है उससे मिलने को लेकर, स्टोरीज बनाने लगती है अपनी और उसकी, और ये अपनी इमेजिनेशन को रियल मानने लग जाती है, पर कोई उसकी बातों को नहीं मानता तो वो डिसअपॉइंटेड फील करती है। तो यही सारी चीज़ें इस चैप्टर के अंदर बता रखी हैं। बहुत ही ये क्विक समरी दे रखी है चैप्टर की। तो अब मैं आपको vistas बुक स्टार्ट करवा रहा हूँ, पोएम्स की अलग वीडियो लाऊंगा, ये सारे चैप्टर करवा रहा हूँ, एक वन शॉट वीडियो है ये। तो vistas के अंदर जो चैप्टर है द थर्ड लेवल, ये एक इंटरेस्टिंग स्टोरी है जो कि वर्ल्ड वॉर के बाद लिखी गई थी। ये स्टोरी बताती है कि कैसे हम अपनी इमेजिनेशंस में खो जाते हैं और हम कैसे रियलिटी से भागने की कोशिश करते हैं। ये साइकोलॉजिकल सी स्टोरी है थोड़ी। इसके जो मेन कैरेक्टर है वो एक तो एक चार्ली है, ठीक है, जो थर्टी वन ईयर का है, एक ओल्ड प्रोटैगोनिस्ट है और एक नरेटर भी है इस पूरी स्टोरी का। वो अपनी लाइफ से खुश नहीं है। While returning to his residence, अपने घर जाते टाइम वो एक थर्ड लेवल पे पहुंच जाता है ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के, जो कि कभी था ही नहीं वहां पे, ये अपनी इमेजिनेशन में ही रहता है। सैम एक इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है इस स्टोरी के, वो एक साइकेट्रिस्ट हैं और एक फ्रेंड भी हैं चार्ली के। फिर लुइजा, ठीक है, लुइजा जो है वो चार्ली की वाइफ है। फिर ये क्या है कि first level for the trains of twenty century, second level for suburban trains, और फिर क्या है कि भाई mushrooming with subways, staircases and corridors like a tree, यानी कि जो ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन है वो पेड़ों की तरह और बढ़ता ही जा रहा है, बढ़ता ही जा रहा है। और चार्ली ने थर्ड लेवल के बारे में क्या बताया था ये जानना बहुत ज़रूरी है कि वो जब अपने ख्यालों में खो जाता है थर्ड लेवल के, वो कहता है वहाँ के कमरे काफ़ी छोटे थे, टिकट की विंडो बहुत कम थी, लकड़ी की मतलब वहाँ पे वो इंफॉर्मेशन बूथ हुआ करते थे, डर्बी हैट सभी पहनते थे, गोल्ड पॉकेट वॉचेस होते थे सभी के पास, दाढ़ी वाले लोग थे, उनकी कलमें बहुत मोटी होती थी, मूछें बहुत मोटी होती थी, विमेन स्कर्ट पहनती थी, हाई बटन शूज़ पहने जाते थे, लेग्स होते थे, बटन स्लीव्स होती थी, ब्रास स्पिटन होते थे फ्लोर पर थूकने के लिए, फ्लेम की गैस लाइट होती थी, ओल्ड स्टाइल लोकोमोटिव्स चलती थी, पुरानी ट्रेनें जो होती है, ठीक है। और न्यूज़पेपर उस टाइम पे जो चलता था वो था द वर्ल्ड, जो कि इलेवेंथ जून 1894 का था, जो उसने वहां पर देखा। चार्ली दो टिकट लेना चाहता था गील्सबर्ग की, और वो क्लर्क उसको देखता है क्योंकि भाई जो चार्ली के पास पैसे थे वो तो प्रेजेंट वाले थे और वो वहां पे पुराने ज़माने में पहुंच चुका था। सो फिर वो पास्ट से प्रेजेंट में आ जाता है रियलिटी में, ठीक है। सो ये इसमें बताया गया है। फिर चार्ली अपना एक्सपीरियंस ये जितना भी था ये शेयर करता है अपने दोस्त के साथ, सैम के साथ। तो होता क्या है भाई यहाँ पे, अब मैं आपको बताता हूँ।
कि भाई इसका जो फ्रेंड है साइकेट्रिस्ट फ्रेंड सैम है, वो बिलीव करने से मना कर देता है, मैं नहीं मानता ऐसा कुछ हुआ है। वो कहता है कि ये जस्ट एक तुम अपने ड्रीम को पूरा करना चाहते हो, वही सब तुम्हें दिख रहा है। और उसकी जो वाइफ थी लुइसा, वो बहुत परेशान हो गई। वो कहते हैं कि ये क्या हो गया है चार्ली को। फिर क्या है, presidents of New York swear on the existence of two levels. सभी लोग ये कहते हैं दो ही लेवल है यार, तीसरा कोई लेवल ही नहीं है। फिर सैम डिसअपियर हो जाता है एक दिन। चार्ली को एक नोट मिलता है सैम का, जो कि था 18 जुलाई 1894 का। Sam suggest to keep on searching for the third level, और सैम कहता है कि थर्ड लेवल को ढूंढते रहो। रीच इज थर्ड लेवल, ठीक है, वो कहता है कि मैं यहाँ पहुँच चुका हूँ और ये बहुत ही शांतिपूर्ण जगह है और वहाँ पे मैंने एक नया बिजनेस भी स्टार्ट कर दिया है ग्रेन्स का और कैटल्स का, और मैं हैप्पीली पीसफुली वहाँ पे रह रहा हूँ। फिर अगला एक यहाँ पे जो वर्ड है first day cover. First day cover क्या होता है, स्टैम्प कलेक्शन करते हैं बहुत लोग, ठीक है, जो पहली स्टैम्प आती है उसको कलेक्ट करते हैं, जिस दिन वो स्टैम्प रिलीज होती है वही फर्स्ट डे कवर है। होता क्या है, mail the envelopes, blank paper उसके अंदर होता है, ठीक है, और फिर क्या होता है, covers remain unopened, Charlie inherited. ये जो स्टैम्प कलेक्शन की आदत थी ये इसे इसके दादा से मिली थी। फिर है यहाँ पर चार्ली, चार्ली एक, एक इकतीस साल का आदमी है और रियलिटी से ये भागता रहता है, यही इसमें बताया गया है। अब हमारा अगला चैप्टर जो है वो है द टाइगर किंग, जिसको लिखा है कल्कि ने। टाइगर किंग जो स्टोरी है इसमें क्या बताया जाता है कि the writer tries to tell us how kings not interested in the welfare of the people, लोगों के भले के लिए नहीं सोचते राजा, circumvented all laws to suit their own selfish interest, अपने खुद के फायदे के लिए कुछ भी रूल्स तोड़ सकते हैं। The story is about the Maharaja of Pratibandhapuram, Pratibandh के, प्रतिबंधपुरम के महाराजा के बारे में स्टोरी है, जिसको चीफ एस्ट्रोलॉजर ने बोला था, प्रेडिक्ट किया था कि उसके मौत का कारण एक टाइगर होगा। फिर होता क्या है, एस्ट्रोलॉजर को गलत साबित करने के चक्कर में महाराजा ने 99 टाइगर मरवा दिए कि भाई मैं तो टाइगर ही मरवा दूंगा, फिर मुझे कौन मारेगा। हंड्रेड टाइगर जो था वो बच गया, उसको उसकी गोली नहीं लगी थी। बाद में क्या होता है, वो जो हंटर्स थे जो महाराजा के साथ रहते थे, उन्होंने शूट कर दिया उसको काफी क्लोज से। तो किंग ने ये सोचा कि भाई हंड्रेड टाइगर उसने मारा है, पर ऐसा तो नहीं हुआ था। फिर क्या होता है, एक वुडन टाइगर जो खिलौना टाइप से था वो लग जाता है उसको, ठीक है, और उसी से ही वो मर जाता है। सो ये टाइगर ही एट द एंड उसकी मौत का कारण बनता है। अब इसमें मेन कैरेक्टर है एक तो ब्रिटिश जो मतलब ब्रिटिश हाई रैंकिंग ऑफिसर है और उसके सेक्रेटरी है। फिर है Duraisani, the wife of the high ranking British officers, a greedy woman who takes all the fifty diamond rings, बहुत ही लालची ये औरत है। फिर द टाइगर किंग है, ठीक है, वो बहुत ही भाई सेल्फिश था, महाराजा है प्रतिबंधपुरम का, और उसका मतलब अलग अलग नामों से उसको बुलाया जाता है, हिज हाइनेस, जमेदार, जनरल, किलेदार, मेजर या सत्य व्यग्र समहारी, महाराजा धीराज, विश्व भुवन सम्राट, सर जिलानी जंग जंग बहादुर, ये अलग अलग नामों से उसको जाना जाता है। फिर है चीफ एस्ट्रोलॉजर जो कि बता देता था कि भाई जो भविष्यवाणी वगैरह, और दीवान जो कि एक एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर था टाइगर किंग का। अब होता क्या है, कि भाई महाराजा जो था प्रतिबंधपुरम का, वो काफी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चाइल्ड था। प्रेडिक्शन हो चुकी थी उसके बारे में कि एक टाइगर की वजह से ही वो मरने वाला है, ठीक है, क्योंकि उसका जन्म हुआ था bull star, bull and tiger are the enemies, क्योंकि भाई बुल स्टार में उसका जन्म हुआ था और बुल और टाइगर एनिमी होते हैं, इसलिए एनिमी ही उसकी मौत का कारण बनेगा। दस दिन का ये बच्चा सरप्राइज था, वो इतने इंटेलिजेंट इंटेलिजेंट क्वेश्चन पूछ रहा था कि जैसे कि कोई बड़ा आदमी हो, ठीक है। और फिर उसके बाद आगे क्या होता है कि when he was twenty he was crowned, जब वो बीस साल के होते हैं राजा तो उनको क्राउन पहना दिया जाता है और उसकी प्रेडिक्शन को वो गलत साबित करना चाहता है, वो टाइगर्स को मारना शुरू कर देता है, हंटिंग स्टार्ट कर देता है। चीफ एस्ट्रोलॉजर बोलता है कि तुझे तेरा हंड्रेड टाइगर मारेगा। वो भाई मारना शुरू कर दिया उन्होंने, लगभग सबसे पहले सेवेंटी टाइगर्स मारे, फिर उसके बाद नाइन्टी नाइन टाइगर्स तक मारे। लास्ट वाला जो टाइगर था ना वो बुलेट बच गई थी, वो टाइगर सिर्फ गिरा था, वो मरा नहीं था। किंग ने ये सोच लिया कि समझ लो कि जैसे कि मर चुका है वो। अब होता क्या है भाई, उससे पहले उसने एक शादी करी थी एक प्रिंसेस से, जिसके किंगडम में ना बहुत ज्यादा टाइगर्स थे। ये इसी वजह से ही इसने सिर्फ शादी करी थी। और वहां पर जाके भी वो जाके यही करता है भाई, हंटिंग वगैरह करता है। और उसके बाद क्या होता है, एक हाई रैंकिंग ब्रिटिश ऑफिसर आता है उसके स्टेट में और वो टाइगर हंटिंग करना चाहता है। तो महाराजा ने कह दिया कि नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, टाइगर तो नहीं मारने दूंगा। तो फिर ब्रिटिश ऑफिसर जो होता है वो महाराजा क्या करता है कि भाई पचास डायमंड रिंग भेजता है ऑफिसर की वाइफ को, जो कि तीन लाख रुपए की थी। फिर आगे वो मारना शुरू करता है, नाइन्टी नाइन टाइगर्स मार लेता है। फिर दीवान एक ओल्ड, एक बूढ़ा सा टाइगर लेके आता है एक जू से, और वो टाइगर की तरफ एम करके गोली चलाता है, पर वो फेंट होता है, मरता नहीं है। राजा को लगता है वो मर चुका है, पर वो मरता नहीं है। और फिर बाकी के जो उसके साथी थे राजा वगैरह के, वो उसके, वो उसको टाइगर को मार देते हैं, वो बताते नहीं राजा को। फिर क्या है, एक दिन किंग ने परचेज किया एक वुडन टाइगर अपने छोटे बच्चे के लिए गिफ्ट देने के लिए। वो उसकी एक नुकीली सी वो कुछ ऐसी थी कि वो हाथ पे लग गई और वो इन्फेक्शन फैल गया, और उसी से सर्जन्स वगैरह जो थे उन्होंने बोल दिया टाइगर किंग को कि भाई ऑपरेशन सक्सेसफुल है, लेकिन वो मर चुका था, ठीक है, महाराजा मर गया। तो ये पूरी स्टोरी है द टाइगर किंग की। अब इसके बाद अगला चैप्टर है हमारा journey to the end of the earth, ठीक है, बाय तिशानी दोषी। सो ये स्टोरी एक ट्रैवलॉग है, ट्रैवल के बारे में बताया गया है, जर्नी है पूरी। स्टोरी जो है तिशानी दोषी ने लिखी है। ऑथर यहाँ पे एक टूर करता है अंटार्कटिका का, ठीक है, जिसको जहां तक पहुंचने में सौ घंटे लग जाते हैं। अंटार्कटिका 90 परसेंट बर्फ से ढका हुआ है और ये जर्नी बहुत लंबी थी। छह साल पहले Geoff Green started the students on ice programme, ये प्रोग्राम स्टार्ट किया गया था। इस प्रोग्राम में होता क्या था, हाई स्कूल स्टूडेंट्स को ले जाया जाता है ट्रिप्स वगैरह पर अंटार्कटिका की, और वहाँ पे एक बताया जाता है हमारे प्लेनेट के बारे में। और ये काफ़ी सक्सेसफुल प्रोग्राम रहा है अभी तक। वहाँ पे दिखता है कि कैसे वो आइस पिघल रही है, ग्लेशियर्स पिघल रहे हैं, और ग्लोबल वार्मिंग एक रियल चीज़ है, वो वहाँ पे जाके पता चलता है। So author too got a chance to work in the coldest atmosphere. Author जो है इनको भी एक बारी चांस मिल चुका है यहाँ पर काम करने का। वो अपनी जर्नी स्टार्ट करती हैं 13.09 degree north of the equator in the Madras से। She crossed no none time zones, ठीक है, six check points and three oceans, ये भाई पार करके फिर वो वहां पहुंचती हैं। So according to her 650 million years ago Antarctica was a giant amalgamated southern super continent called Gondwana. एक टाइम पे माना जाता है कि सदर्न एक कॉन्टिनेंट था, पहले एक ही था ये पूरा, जिसको गोंडवाना कहा जाता था। और मैं आपको बताऊं कि this journey also enlightens about the significance of Cordilleran folds and pre Cambrian granite shields, ozone and carbon, ठीक है, और no existence of human life there. एक टाइम ऐसा था जहां पे कोई इंसान नहीं रहता था और वहां पर आज भी लोग नहीं रह सकते। As per understanding human beings have been on earth for भाई लगभग बारह हजार सा, मतलब साल से भी ज्यादा हो चुका है। और in this short period humans have changed the face of environment. भाई हमने एनवायरनमेंट में बहुत चेंजेस करें, हम यहाँ पे अपनी जो धरती माता है, मदर नेचर है, उसको बहुत ज़्यादा ख़राब करते जा रहे हैं। पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है, स्ट्रेस बढ़ रहा है हमारे रिसोर्सेज पर, कार्बन डाइऑक्साइड का कंजप्शन हम बढ़ा रहे हैं, जिसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा आप कह सकते हो ग्लोबल वार्मिंग जैसी प्रॉब्लम्स बहुत बढ़ती जा रही है, ठीक है, क्लाइमेट चेंज हो रहा है। और अगर मैं आपको बता रहा हूं कि अगर ऐसे ही होता रहा तो ये अंटार्कटिका अगर पूरा पिघल गया तो बहुत दिक्कत हो जाएगी। तो तिशानी दोषी यही बताते हैं कि एक बैलेंस बना के रखना पड़ेगा। काफ़ी वो ऑप्टिमिस्टिक हैं, आगे आने वाली जनरेशन्स के लिए वो मैसेज देना चाहती हैं कि हमें अपने अर्थ को सेव करना है, ठीक है। और Gondwana would have larger biodiversity including flora fauna. और एक टाइम ऐसा भी था, ठीक है, जहाँ पे इस टाइम पे मतलब वो पुराने टाइम पे बहुत पेड़ पौधे अलग अलग तरीके के होते थे, अलग अलग जानवर रहते थे। सो फाइनली यही बताया जा रहा है कि ओजोन डिप्लेशन भी चल रहा है, ठीक है। ये बहुत सारी हमारी क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड एनवायरमेंटल इश्यूज हैं जो इस चैप्टर में उठाए गए हैं। तो अब जो हमारा अगला चैप्टर है वो है द एनिमी. एनिमी में क्या बताया जाता है, जापान और अमेरिका का वॉर चल रहा होता है during world war second. Doctor Sadao एक जापानीज सर्जन है जिन्होंने अमेरिका से ट्रेनिंग ली थी। एक दिन वो और उनकी वाइफ बैठे थे, वहां पर उनको एक जख्मी अमेरिकन सोल्जर दिखता है जो भागा हुआ एक प्रिजनर था। बीच के किनारे उनके घर के पास में ही वो लेटा हुआ था। सदाओ और हाना बहुत परेशान हो जाते हैं और वो उसकी केयर करना चाहते हैं, और वो सदाओ रिस्क लेकर उसको अपने घर पे लेके आता है, उसको ऑपरेट करता है, उसको ट्रीट करता है, उसकी लाइफ बचाता है। डॉक्टर सदाओ होकी का जो घर था वो बिल्कुल कोस्ट के पास में था, समुद्र किनारे जापान में। उसके फादर जो थे काफी ग्रेट पैट्रियोट थे, देशभक्त थे, और उनकी एक ही टेंशन थी सदाओ की एजुकेशन। डॉक्टर सदाओ को अमेरिका भेजा गया था सर्जरी और मेडिसिन सीखने के लिए। डॉक्टर सदाओ को ट्रूप्स के साथ नहीं भेजा गया था क्योंकि भाई ये सेना वेना में वो नहीं जाते थे, क्योंकि जनरल जो था वहाँ का जापान का वो कभी भी उसको जरूरत पड़ सकती थी डॉक्टर सदाओ की, और वो उस पर ही विश्वास करता था। तो होता क्या है, डॉक्टर सदाओ ने भाई वो वाइट सोल्जर जो था, जो अमेरिकन सोल्जर, उसको पूरा ट्रीट किया भाई अच्छे से। और डॉक्टर सदाओ और उसकी वाइफ ने दोनों ने मिलकर ये काम किया। और हना जो थी वो बहुत ज़्यादा टेंशन में आ जाती है कि ये जो एनिमी है हमारा, ये हमारे घर पे बैठा हुआ है, हमें भी इससे कुछ खतरा हो सकता है। और होता क्या है, डॉक्टर सदाओ भी भाई परेशान था कि भाई उसके पेशेंट को कोई गोली वोली ना मार दे, असैसिनेशन ना कर दे, उसको नींद नहीं आई। असैसिन्स जो थे वो आते ही नहीं है, ये एज अ जनरल ने बोला था कि वो असैसिनेशन करवा देगा उसका, पर ऐसा होता नहीं है। सो अमेरिकन सोल्जर को जो डॉक्टर सदाओ है वो भगा देता है, बोट वगैरह देकर खाना पीना, चलो भाई तो यहाँ से अब निकल, तो ठीक हो चुका है। और उसके बाद क्या होता है, और फूड चाहिए हो, ठीक है, तो मतलब वो प्रॉमिस करता है मैं वो भी दे दूंगा। अगले दिन डॉक्टर सदाओ खुद जाता है जनरल के पास और बोलता है कि वो अमेरिकन प्रिजनर भाग चुका है। सो यहाँ से डॉक्टर सदाओ ने अपनी ड्यूटी भी पूरी करी, नेशनलिज्म भी अपना दिखा दिया। सो यहीं तक था ये। तो अब हमारा अगला चैप्टर है on the face of it. So on the face of it क्या है, ये एक प्ले है, ठीक है। और इस प्ले के अंदर एक तो डेरी है जिसका मुंह जला हुआ है और एक लैम्ब है जिसका नकली पैर है टिन का। डेरी काफी ज्यादा इंट्रोवर्ट है। लैम्ब के गार्डन में एक दिन वो आ जाता है दीवार कूदकर, डायलॉग दोनों में स्टार्ट होते हैं। लैम्ब बहुत अकेला रहता था, उसको अच्छा लगता है चलो भाई कोई तो है उसके घर पे जो आया है। तो वो उसको बताता है कि भाई मिस्टर लैम्ब अकेला बैठा हुआ था अपने गार्डन में। सडनली डेरी आता है उसके गार्डन में, वो सोचता है कि कोई भी नहीं है अंदर। सो होता क्या है, गेट ओपन था गार्डन का, डेरी ने फिर भी मतलब दीवार कूद के एंट्री ली। डेरी बहुत डरा हुआ था कि वो सामने ही मिस्टर लैम्ब बैठे थे। मिस्टर लैम्ब ने बोला कि गेट हमेशा मेरे खुले रहते हैं, आप गेट से भी कभी भी आ सकते हो। मिस्टर लैम्ब उसको अश्योर करते हैं कि तुम यहाँ पे रह सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आएगी तुम्हें। डेरी कहता है कि मैं लोगों से बहुत डरता हूँ और लोग भी मेरे से बहुत डरते हैं, मेरा ये फेस देखकर वो मेरे से नफरत करते हैं। मिस्टर लैम्ब उसको कन्विंस करता है कि भाई देखो हम दोनों की प्रॉब्लम सेम है, तुम्हें भी कुछ ना कुछ दिक्कत है, मुझे भी दिक्कत है, लेकिन हमें दूसरों के बारे में नहीं सोचना चाहिए। तो डेरी को बहुत अच्छा लगता है ये सब पॉजिटिव वगैरह बातें सुनकर। फिर क्या है, ग्रेजुअली डेरी धीरे धीरे क्या करता है कि भाई बहुत कुछ लैम्ब से सीखता है और वो सोचने लगता है कि मैं लोगों से बेहतर हूँ, और वो डिसाइड करता है कि अपने घर पे जाके अपनी मम्मी को बताएगा कि ऐसा कुछ हुआ है, फिर वापस आएगा। सो डेरी काफ़ी फैसिनेटेड होता है, बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट हो जाता है लैम्ब से बात करके, मोटिवेटेड हो जाता है। और डेरी जब एक बार वापस आता है अपनी मम्मी से लड़ वगैरह मतलब करके, लड़ाई वगैरह करके, तो वो देखता है मिस्टर लैम्ब जो है वो सीढ़ी से गिर गए हैं और वो मर चुके हैं। डेरी बहुत रोता है बेचारा, बहुत इमोशनल हो जाता है। यहीं पे स्टोरी खत्म होती है। अब जो हमारा अगला चैप्टर है वो है memories of the childhood. Zitkala Sa and Bama दो कहानियां हैं। सबसे पहली कहानी है cutting of my long hair. Zitkala Sa एक नेटिव अमेरिकन इंडियन है, ठीक है, जिनका स्कूल का एक एक्सपीरियंस बहुत बुरा था। कैरलाइसल इंडियन स्कूल था। उनका पहला दिन जब था स्कूल का, बहुत ही ठंडा सा रहा और वहाँ के जो कस्टम, वहाँ के रूल बहुत अजीब थे, बहुत नए थे उसके लिए। उनको लगातार फोर्स किया जा रहा था एक ऐसे कपड़े पहनने के लिए जो कि वो गलत समझती थी। वो बहुत अनकंफर्टेबल फील कर रही थी उन कपड़ों को देखकर। और और उनको ये भी नहीं पता था ब्रेकफास्ट वगैरह करने की क्या मैनर्स हैं वहाँ पर। Her worst nightmare was when her friend told her that her hair would be cut. सबसे ज़्यादा उसके लिए जो बुरा सपना ये था, या कह सकते हो नाइटमेयर की तरह ये चीज़ आई कि अब उसके बाल काटे जाने वाले हैं। वो छुप गई बेड के नीचे, पर उसको घसीटते हुए बाहर ले गए गए, उसको चेयर से बांधा, उसके लंबे बालों को काट दिया गया। और मतलब ये पूरी कहानी है। अब मैं आपको बताता हूँ। पहला दिन था नरेटर का अपने स्कूल में, ठीक है, और एक लार्ज बेल बजती है चिल्ड्रंस के लिए ब्रेकफास्ट के लिए। जिटकला सा जाती है, उसकी ड्रेस बहुत टाइट थी और उसको अच्छा नहीं लग रहा था। A small bell tapped to draw the chairs from under the table और another bell to make them to take their seats. ये ब्रेकफास्ट वगैरह का सीन चल रहा है। तो नरेटर काफ़ी न्यू था, ये सब वो देख रही थी, बहुत नया था उसके लिए। वो बैठ जाती है और पहली बेल दबाती है। नोटिस करती है कि हायर अथॉरिटीज़ जो हैं वो बहुत डरा रही हैं वहाँ पे सभी बच्चों को। और लेट इन द इवनिंग उसकी फ्रेंड है जुडेविन आती है, वो कहती है कि ये यहाँ के जो अथॉरिटी वाले लोग हैं वो तुम्हारे बाल काटने वाले हैं। नरेटर डिसाइड करती है कि मैं स्ट्रगल करूंगी भाई, इतनी जल्दी अपने बाल नहीं कटने दूंगी। वो सीढ़ियों पे चढ़ जाती है, छुपा लेती है अपने आप को बेड में। लार्ज वो एक रूम होता है, लोग ढूंढते ढूंढते आते हैं, वो सरेंडर करने के लिए तैयार नहीं थी। और फिर एक दिन वो क्या होता है भाई, उसी टाइम उसको पकड़ लिया जाता है, उसको ड्रैग करके खींच मतलब खींचते हुए ले दिया जाता है। वो बहुत रो रही थी, अपनी मम्मी को याद कर रही थी। ये एक जानवर की तरह उसके साथ ट्रीटमेंट होता है, ठीक है। तो ये इसके अंदर बताया गया है। फिर अगर इसके अंदर मैं आगे आपको बताऊं, नेक्स्ट जो स्टोरी है वो है बामा की। तो बामा एक तमिल दलित विमेन थी और उसने एक्सपीरियंस किया था अनटचेबिलिटी को, छुआछूत को अपनी अर्लियर लाइफ में। वो देखती है एक दिन एक बूढ़ा आदमी पैकेट ले जा रहा होता है और with the help of strings और ऐसे पकड़ा होता है ऊपर से ही, क्योंकि वो टच करना मना था उस खाने को, क्योंकि उसकी कास्ट की वजह से, वो लोअर कास्ट का था। तो उसको ये इंसिडेंट बहुत फनी लगता है, बट जब उसको पता चलता है अपने भाई को वो बताती है, तो उसका भाई कहता है कि ये कोई फनी नहीं था, वो उसने ऊपर से इसलिए पकड़ रखा था क्योंकि वो अनटचेबल है लोगों की नज़र में और हमारी कास्ट को लो माना जाता है। और वो कहता है अपनी बहन बामा को कि आप बहुत अच्छे से पढ़ो और ये सारी चीज़ें ख़त्म करो, इनजस्टिस ख़त्म होगा। तो होता क्या है, इन क्लास थर्ड बामा तीसरी क्लास में थी, बहुत इनोसेंट थी, उसको अनटचेबिलिटी के बारे में नहीं पता था। अपनी लाइफ को वो एंजॉय करती है, आते जाते रास्ते में देखती थी क्या चल रहा है, घंटे घंटे लग जाते थे उसको घर आने में, घर पे आती थी और फिर वो इवेंट्स वगैरह देखती देखती आती थी, सारे फन गेम्स नोवेलिटीज़ जो भी स्ट्रीट पे चलता रहता था, मार्केट शॉप सब देखती थी। पपेट शो चलता था, स्नेक चार्मर्स होते थे, अनियन काटे जा रहे हैं, कॉफ़ी वगैरह बनाई जा रही है, ये सब उसको इंटरेस्टिंग लगता था। सो, देखती है वो एक बूढ़े आदमी को जिसने पैकेट पकड़ रखा था, उसको फनी सा लगता है। यही सब चीज़ें जो मैंने आपको पीछे बताया, ठीक है। तो इस तरीके से उसका भाई कहता है कि ये आपको पढ़ना लिखना पड़ेगा, ये अनटचेबिलिटी है, हमें लोअर कास्ट का माना जाता है, इसलिए ये सब हो। तो भाई इसी के साथ वीडियो खत्म होती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।